Welcome back friends to the GS platform YouTube channel. दोस्तों आज है 28 मार्च और 28 मार्च की करंट अफेयर में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को इस तरह से सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और अगर आप आज की वीडियो की Pdf को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहां पर Pdf लिंक पर क्लिक करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो की Pdf फाइल को आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं जिसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। और वीडियो के लास्ट में आपसे करंट अफेयर की क्वेश्चन का क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को हाल ही में किस देश के सर्वोच्च पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? जैसे कि भारत का जो सर्वोच्च पुरस्कार होता है वो भारत रत्न होता है, उसी प्रकार से कौन से देश ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को वहां के सर्वोच्च पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है क्रोएशिया, ऑप्शन डी सही होगा। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को क्रोएशिया की राष्ट्रपति कोलिंडा ग्रेबर द्वारा भारत और क्रोएशिया के बीच आपसी संबंधों के विकास और पारस्परिक सहयोग के विकास और दोनों देशों के बीच साझेदारी में उनके असाधारण योगदान के लिए उनको ग्रैंड स्टार के साथ ग्रैंड टॉमसाव के ग्रैंड ऑर्डर से सम्मानित किया गया है। और ये क्रोएशिया गणराज्य का सर्वोच्च पुरस्कार होता है। और श्री रामनाथ कोविंद को क्रोएशिया की राजधानी जाग्रेब में क्रोएशिया, बोलीविया और चिली के अपने तीन देशों के पहले चरण में थे। ठीक है, क्रोएशिया की बात करें तो देखिए इस देश की राजधानी है जाग्रेब और वहाँ की मुद्रा है क्रोएशियाई कोना। ठीक है, तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड, भारत देश लाइव सैटेलाइट को नष्ट करने वाला किस क्रम का देश बना है? तो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए इनमें जो राइट आंसर है चौथा देश बना है, ऑप्शन सी सही होगा। तो देखिए भारत ने विशिष्ट वर्ग अंतरिक्ष शक्ति के रूप में अपना नाम दर्ज कराया है और उपग्रह रोधी हथियार ए सेट ने लो अर्थ ऑर्बिट में घूम रहे एक लाइव सैटेलाइट को तीन मिनट में सफलतापूर्वक नष्ट कर दिया है। अब तक ये उपलब्धि केवल अमेरिका, रूस और चीन ने हासिल की थी, लेकिन भारत भी ये उपलब्धि हासिल करने वाला अब चौथा देश बन गया है। और मिशन शक्ति एक मुश्किल लक्ष्य था जिसे लॉन्च करने के लिए तीन मिनट के भीतर सफलतापूर्वक उसको पूरा कर लिया गया था। ठीक है, तो आपका सेकेंड क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, भारत के साथ कौन सा देश 29 मार्च 2019 से क्रूज सेवा शुरू करेगा? तो देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका जो राइट आंसर है वो है बांग्लादेश, ऑप्शन सी सही होगा। क्रूज सेवा का मतलब होता है कि एक तरह से समुद्री जहाजों के द्वारा व्यापार का आदान प्रदान होगा। तो भारत और बांग्लादेश 29 मार्च 2019 से एक क्रूज सेवा शुरू करेंगे जो यात्रियों को सुंदरबन से ढाका तक परिवहन सेवा प्रदान करेगी। और इस कदम का उद्देश्य दोनों देशों के बीच अंतर्देशीय जलमार्गों को सुदृढ़ करना है और भारत से माल बांग्लादेश के नारायणगंज और ढाका तक सबसे सस्ते संभव रूप में इसको पहुँचाने की कोशिश भी की जाएगी, ये भी आप ध्यान रखेंगे। और भारत और बांग्लादेश के बीच जलमार्ग के माध्यम से बिजली कनेक्टिविटी बहुत ही मजबूत है, तो इसका लाभ करने के लिए इसको शुरू किया गया है। यहाँ पर देखिए बांग्लादेश की बात की गई है, तो मैं आपको बता दूं बांग्लादेश की राजधानी है ढाका, वहाँ की मुद्रा है टका और वहाँ की पीएम है शेख हसीना, राइट। तो ये आपका थर्ड क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, किस पर्वत के लिए भारतीय सेना पर्वतारोहण अभियान को हरी झंडी दिखाई गई है? तो देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें जो राइट आंसर है माउंट मकालू, ऑप्शन बी सही होगा। तो देखिए माउंट मकालू जिसकी जो कुल ऊंचाई है वो है आठ हजार चार सौ पचासी, ठीक है, आठ हजार चार सौ पचासी मीटर। तो इसके लिए प्रथम भारतीय सेना पर्वतारोहण अभियान को हाल ही में 26 मार्च 2019 को महानिदेशक सैन्य प्रशिक्षण द्वारा हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया है और इसमें पांच अधिकारी, दो जेसीओ और ग्यारह ओआर शामिल हैं। माउंट मकालू हिमालय में स्थित सबसे खतरनाक चोटियों में से एक मानी जाती है और ये जो दल है इसके लिए नई दिल्ली से रवाना होगा और माउंट मकालू की चोटी के शिखर तक पहुंचने के लिए छह शिविर स्थापित करेगा, ठीक है। तो माउंट मकालू पर्वत के लिए भारतीय सेना पर्वतारोहण अभियान को हाल ही में हरी झंडी दी गई है, तो ये आपका ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी आईईए के अनुसार वर्ष 2018 में भारत की कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है पाँच प्रतिशत, ऑप्शन ए सही होगा। तो अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी आईईए की रिपोर्ट के अनुसार भारत ने वर्ष 2018 में दो हज़ार दो सौ निन्यानवे मिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन किया, जो 2017 के मुकाबले पाँच प्रतिशत अधिक है। और भारत की ये जो उत्सर्जन वृद्धि है वो मुख्य रूप से कोयले की खपत में वृद्धि के कारण संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन की तुलना में अधिक थी। और चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत ने मिलकर ऊर्जा मांग में वृद्धि का लगभग सत्तर प्रतिशत हिस्सा साझा किया है, ठीक है। तो आप ध्यान रखेंगे भारत का जो कार्बन डाइऑक्साइड का जो उत्सर्जन है वो वर्ष 2018 में पाँच प्रतिशत बढ़ा है, तो इस तरह से ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, महाराष्ट्र नौसेना क्षेत्र के ध्वज अधिकारी के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा राजेश पेंढारकर, ऑप्शन बी सही होगा। तो देखिए rear admiral Rajesh Pendharkar VSM ने 25 मार्च 2019 को महाराष्ट्र नौसेना क्षेत्र के ध्वज अधिकारी का पदभार ग्रहण किया है और उनकी उल्लेखनीय समुद्री नियुक्तियों में मिसाइल प्रक्षेपास्त्र आईएनएस कृपात के अधिकारी अधिकारी और मिसाइल विध्वंसक आईएनएस मैसूर और मिसाइल प्रक्षेपास्त्र आईएनएस कोरा की कमान शामिल है और वो विशिष्ट सेवा हेतु विशिष्ट सेवा पदक प्राप्त करता भी है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे महाराष्ट्र नौसेना क्षेत्र के ध्वज अधिकारी के रूप में राजेश पेंढारकर को नियुक्त किया गया, तो ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में विश्व रंगमंच दिवस कब मनाया गया? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें जो राइट आंसर है सत्ताईस मार्च, ऑप्शन डी सही होगा। तो देखिए विश्व रंगमंच दिवस यानी कि वर्ल्ड थिएटर डे रंगमंच कला के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए वैश्विक रूप से प्रतिवर्ष 27 मार्च को मनाया जाता है और विश्व रंगमंच दिवस को वर्ष 1961 में अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट फ्रांस द्वारा आरंभ किया गया था। और आईटीआई की स्थापना वर्ष 1948 में यूनेस्को और अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच समुदाय द्वारा स्थापित की गई थी और प्रत्येक वर्ष विश्व रंगमंच दिवस पर एक अंतर्राष्ट्रीय संदेश प्रसारित किया जाता है, जिसके माध्यम से इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट यानी कि आईटीआई के आमंत्रण पर विश्व भर से प्रमुख लोग रंगमंच और शांति की संस्कृति के विषय पर अपने विचार साझा करते हैं। ठीक है, तो आप ध्यान रखेंगे विश्व रंगमंच दिवस हाल ही में 27 मार्च को मनाया गया, तो ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, भारतीय रिजर्व बैंक ने किस बैंक पर दो करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए, इनमें जो राइट आंसर है पंजाब नेशनल बैंक, ऑप्शन यहाँ पर सी सही होगा। तो देखिए भारतीय रिजर्व बैंक ने स्विफ्ट परिचालन के संबंध में नियामक निर्देशों का पालन ना करने के कारण पंजाब नेशनल बैंक पर दो करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। मैं आपको बता दूं कि स्विफ्ट एक वैश्विक मैसेजिंग सॉफ्टवेयर है जिसका उपयोग वित्तीय संस्थानों द्वारा अंतरबैंक लेन देन पर जानकारी साझा करने हेतु किया जाता है। आरबीआई ने पहले भी इसके गैर अनुपालन के लिए 36 सार्वजनिक और निजी और विदेशी बैंकों पर कुल इकहत्तर हजार करोड़ रुपए का जुर्माना लगा चुका है, लेकिन अभी हाल ही में जो बैंक है पंजाब नेशनल बैंक, उस पर दो करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। ठीक है, तो ऑप्शन सी सही होगा। आरबीआई की बात की गई है तो मैं आपको बता दूं इसकी स्थापना 1935 में हुई थी, जिसके गवर्नर शक्तिकांत दास हैं। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में एशियन एयरगन चैंपियनशिप में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो इसका आंसर हो जाएगा मनु भाकर और सौरभ चौधरी। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन सी सही होगा, उपरोक्त दोनों। तो निशानेबाजी में मनु भाकर और सौरभ चौधरी ने ताइपे में बारहवीं एशियाई एयरगन चैंपियनशिप में 10 metre air pistol mixed team event में स्वर्ण पदक जीता है और इस जोड़ी ने क्वालिफिकेशन में विश्व रिकॉर्ड को तोड़कर फाइनल में जगह बनाई। और इसमें देखिए अनुराधा और अभिषेक वर्मा सहित एक दूसरी भारतीय टीम भी फाइनल में पहुंची, लेकिन चौथे स्थान पर रही थी। ठीक है, तो आप ध्यान रखेंगे मनु भाकर और सौरभ चौधरी ने एशियन एयरगन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है, तो ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number ten, Sharda corridor योजना हाल ही में किसके द्वारा अनुमोदित की गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा पाकिस्तान, ऑप्शन बी सही होगा। तो पाकिस्तान सरकार ने एक कॉरिडोर की स्थापना के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान कर दी है, जो भारत के हिंदू तीर्थयात्रियों को शारदा पीठ की यात्रा करने की अनुमति देगा। और ये पाकिस्तान नियंत्रित कश्मीर यानी कि पीओके में स्थित एक प्राचीन हिंदू मंदिर और सांस्कृतिक स्थल है। अशोक के शासनकाल के दौरान दो सौ सैंतीस ईसा पूर्व में स्थापित शारदा पीठ पाँच हजार वर्ष पुराना है। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे शारदा कॉरिडोर योजना को हाल ही में पाकिस्तान के द्वारा अनुमोदित किया गया है, तो ऑप्शन बी सही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 11, आईटीसी ने जॉन प्लेयर्स ब्रांड व बौद्धिक संपदा को किसको बेच दिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा रिलायंस को, ऑप्शन बी सही होगा। तो देखिए आईटीसी ने अपने जॉन प्लेयर्स परिधान ब्रांड और संबंधित ट्रेडमार्क व बौद्धिक संपदा को रिलायंस रिटेल को बेच दिया है। वर्ष 2002 में लॉन्च किया गया ये परिधान ब्रांड पुरुषों की शर्ट बेचने के साथ शुरू हुआ था और उसके बाद इसने जीन्स, टी शर्ट और ट्राउजर्स की बिक्री शुरू की थी। आईटीसी अब अपने डब्ल्यू एस स्टोर के माध्यम से प्रीमियम एंड एड पर ध्यान देगा, लेकिन अब उसने जॉन प्लेयर्स ब्रांड व बौद्धिक संपदा को रिलायंस कंपनी को बेचा है, तो ऑप्शन बी सही होगा। आईटीसी का मुख्यालय कहाँ पर है? कोलकाता में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12, हाल ही में किस कंपनी ने जीएमआर समूह के हवाई अड्डों में 20% हिस्सेदारी का निवेश किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा टाटा ग्रुप, ऑप्शन ए सही होगा। तो टाटा समूह ने जीएमआर समूह के हवाई अड्डों में 20% हिस्सेदारी खरीदकर भारत में तेजी से बढ़ते हवाई अड्डों के क्षेत्र में अपना पहला निवेश किया है। जीएमआर इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड गेल ने हाल ही में घोषणा की है कि उसने अपने हवाई अड्डे के शीर्ष जीएमआर एयरपोर्ट लिमिटेड के तीन निवेशकों से 8000 करोड़ रुपए जुटाए हैं। निवेश से कई रणनीतिक लाभ होंगे और व्यापार के पुनर्गठन का मार्ग प्रशस्त होगा। तो आप ध्यान रखेंगे, हाल ही में टाटा समूह की कंपनी ने हवाई अड्डों में 20% हिस्सेदारी का निवेश किया है, तो ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं कल की क्विज का आंसर। तो कल आपसे पूछा गया था कौन सा देश वर्ष 2020 में अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप की मेजबानी करेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा भारत, ऑप्शन यहाँ पर बी सही हो जाएगा। और आज की क्विज का सवाल है, भारत के किस राज्य में नील वायरस की शुरुआत हुई है? तो अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर आता है तो आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर बताइए और साथ ही साथ ये भी बताइए कि नील वायरस किस चीज़ से संबंधित है, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। लाइक करने के बाद अपने किसी फेसबुक या व्हाट्सएप के एजुकेशनल ग्रुप में इसको शेयर जरूर करें। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप की लिंक पर क्लिक करके उसको ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर आपको सभी PDF एक साथ मिल जाती हैं। और अगर आप UP PCS, lower PCS, railway की तैयारी कर रहे हैं तो लोअर पीसीएस और RAILWAY के लिए Current Affairs का टेस्ट नंबर 4 video बनाया जा चुका है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो एंड स्क्रीन में इसकी लिंक दी गई है, इस पर क्लिक करके आप इस वीडियो को जरूर देखिए, जहां पर आपको, अ, इसी, अ, परीक्षा को ध्यान में रखते हुए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाए गए हैं वो आपको मिल जाते हैं। तो सभी वीडियोज़ आप देखना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए नमस्कार।